लोकसभा_चुनाव 2024 के एग्जिट पोल सामने आ चुके हैं। अलग अलग न्यूज चैनल्स और एजेंसियों ने चुनाव परिणाम को लेकर अपने अपने आकलन जारी किए हैं। इन सब में डीवी लाइव ने अपना एग्जिट पोल में एनडीए को 215 से 245 सीटें मिलने का अनुमान जताया है। वहीं INDIA गठबंधन को 260 से 290 सीटें मिलने की संभावना जताई गई है, जबकि 28 से 48 सीटें अन्य के खाते में जाने के कयास लगाए गए हैं। डीवी लाइव के इन एग्जिट पोल में यूपी ही नहीं, राजस्थान में भी Bjp की चिंता बढ़ाने वाले अनुमान जताया है। इस एग्जिट पोल में राजस्थान के 25 में से एनडीए को 17 से 19 सीटें मिलने के आसार जताए गए हैं। यहीं INDIA गठबंधन को 6 से 8 सीटें मिलने का अनुमान लगाया गया है। इस एग्जिट पोल ने राजस्थान की कोई भी सीट के अन्य के खाते में जाती हुई नहीं बताई। इस एग्जिट पोल के अनुसार उत्तर प्रदेश में एनडीए को 46 से 48 सीटें मिलने का अनुमान जताया गया है। वहीं INDIA गठबंधन को 32 से 34 सीटें मिलने के आसार जताए गए हैं। राजस्थान के कुल 25 सीटों पर Bjp बीते 10 साल से काबिज है। Bjp ने लोकसभा_चुनाव 2019 में नागौर की सीट को गठबंधन के तहत आरएलपी के लिए छोड़ा था। उस समय उस सीट पर आरएलपी सुप्रीमो hanumanbeniwal की जीत हुई थी, लेकिन बेनीवाल ने किसान आंदोलन के समय कृषि कानून का विरोध करते हुए एनडीए गठबंधन से नाता तोड़ लिया था। बेनीवाल इस बार अपनी सीट के लिए INDIA गठबंधन से हाथ मिला लिया और फिर चुनाव मैदान में आ गए। दूसरी तरफ congress ने इस बार 22 सीटों पर खुद चुनाव लड़ा, 3 सीटें उसने गठबंधन के तहत सहयोगियों के लिए छोड़ दी। इनमें नागौर के अलावा सीकर और बांसवाड़ा लोकसभा सीट शामिल है। सीकर में INDIA गठबंधन के प्रत्याशी के तौर पर अमराराम मैदान में है। सीकर में अमराराम का किसानों के बीच खास प्रभाव है। वहीं बांसवाड़ा में भारत आदिवासी पार्टी के राजकुमार राउत को समर्थन दे रखा है। समर्थन इसलिए कि congress को इस पार्टी से नामांकन भरने के अंतिम समय तक गठबंधन नहीं हुआ था। congress प्रत्याशी की ओर से नामांकन दाखिल करने के बाद गठबंधन हुआ तो congress ने अपने प्रत्याशी विड्रॉ करने की बात कही थी, लेकिन congress प्रत्याशी ने फॉर्म विड्रॉ नहीं किया, इसलिए उसने अपने वोटर्स को राउत को वोट देने की अपील की थी। इन तीनों ही सीटों पर कड़ा मुकाबला माना जा रहा है। इनके अलावा बाड़मेर सीट पर निर्दलीय प्रत्याशी ravindrasinghbhati ने अपना दमदार उपस्थिति दर्ज कराते हुए मुकाबले को त्रिकोणीय बनाए रखा। यहाँ भी Bjp, congress और निर्दलीय भाटी के बीच मुकाबला कांटे का है। मुकाबले वाली चार अन्य सीटों की बात करें तो उनमें झुंझुनू, चूरू, कोटा और दौसा शामिल है। चूरू में टिकट कटने से नाराज होकर मौजूदा सांसद राहुल congress में चले गए थे। congress ने उनको चुनाव मैदान में उतार दिया। वहीं कोटा में भी टक्कर मिलने से Bjp के प्रहलाद गुंजल congress में चले गए थे। congress ने उनको भी लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के खिलाफ मैदान में उतार दिया। वहीं झुंझुनू में Bjp ने शुभकरण चौधरी को चुनाव मैदान में उतारा। उसके कोर वोटर्स का एक वर्ग नाखुश नजर आया। congress ने वहां से अपने विधायक बृजेंद्र ओला को चुनाव मैदान में उतारा। ओला के पिता शीशराम ओला वहां से कई बार सांसद रह चुके हैं। झुंझुनू congress का गढ़ माना जाता है, लिहाजा congress की उम्मीदें वहां भी जवां हैं। दौसा गुर्जर मीणा बहुल्य इलाका है। यहाँ congress के दिग्गज नेता sachinpilot का प्रभाव ज्यादा है। दौसा से sachinpilot से पहले उनके पिता राजेश पायलट और मां रमा पायलट भी सांसद रह चुके हैं। The Nagari Media के लिए जयपुर से संदीप अग्रवाल की रिपोर्ट। राजनीति से जुड़ी अन्य खबरों के लिए लगातार बने रहें The Nagari Media के साथ।